आज जो है सुबह सुबह मैं एक शर्त जीता हूँ अपने दोस्त से। ऑफिस में छोटी छोटी शर्तें लगती रहती हैं, आपको पता है। मैंने ये शर्त जीत ली है कि आज सबवे में मेरा दोस्त मुझे सैंडविच खिलाएगा। मगर मुझे अफसोस इस बात का है कि जब मैं शर्त लगा रहा था तो मैंने भी छोटी सी शर्त लगाई, एक सौ साठ रुपये की वेजिटेबल सैंडविच। अगर थोड़ा भी सोच समझ के मैं शर्त लगाता तो चिकन तेरियाकी मेरी कहीं नहीं गई थी। एनीवे anyway, अब दोस्तों से और ज़्यादा क्या लूटना। शर्त इस बात की थी कि मेरे बहुत प्रिय मित्र हैं ऑफिस में, वो मेरे कमरे में आए किसी काम के सिलसिले में और उन्होंने पूछा कि क्या ऐसा कोई Government servant जिसको डीपीसी कंसिडर कर रही हो Promotion के लिए, और उस वक्त उस Government servant पे दो साल पहले कोई माइनर पेनल्टी लगी थी, माइनर, दो साल पहले या एक साल पहले या दो दिन पहले कोई माइनर पेनल्टी अगर उस Government servant पे लगी थी और वो Government servant आज डीपीसी में कंसिडर हो रहा है, तो क्या हमें उसे विजिलेंस क्लियरेंस देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए? उन्होंने पूछा, मैंने जवाब दिया, मैंने कहा अगर आज उस पर कोई disciplinary case नहीं चल रहा है तो हमें तो उसको विजिलेंस क्लियरेंस देनी ही पड़ेगी। तो उन्होंने कहा नहीं जी आप गलत बोल रहे हैं, क्योंकि डीओपीटी का एक order है जो साफ-साफ ये कहता है कि अगर पिछले तीन सालों में किसी Government servant को कोई माइनर पेनल्टी लगी थी तो उसको विजिलेंस क्लियरेंस Promotion में नहीं देना है। अब थोड़ा सा मुझे अचंभा हुआ, लेकिन मैंने उनसे पूछा कौन सा order है, तो वो जल्दी जल्दी अपने कमरे में गए और बड़े जोश में order भी ले आए और उस order को उन्होंने दिखाया मुझे, और उस order के पैरा वन पे ये लिखा भी हुआ है कि ये order तीन चीज़ों में लगता है। तो वो ये order 14 दिसंबर 2007 वाला order वो लेके आए। उन्होंने कहा देखिए साफ-साफ लिखा हुआ है इसमें पैरा वन पे कि these orders regarding accordance of vigilance clearance to members of the Central Civil Service shall be applicable with respect to one empanelment, two any deputation for which clearance is necessary, and C और third appointment to sensitive post. तो उन्होंने कहा कि अब जब इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है empanelment में vigilance clearance के लिए लगेगा तो अगर किसी Government servant पे माइनर पेनल्टी चल रही है, पिछले तीन साल में कभी लगी है तो उसको vigilance क्लियरेंस नहीं देना पड़ेगा कि बड़ा क्लियर है empanelment. और उन्होंने इस बात पे भी मेरा ध्यान आकर्षित किया कि ये लिखा हुआ है सेंसिटिव पोस्ट, तो उन्होंने कहा अगर Promotion किसी सेंसिटिव पोस्ट में हो रहा है तो हमें vigilance क्लियरेंस उसको नहीं देनी है। और इसके लिए उन्होंने मुझे इसके आगे जो पैरा सेवन है जिसमें ये लिखा हुआ है कि माइनर पेनल्टी पिछले तीन साल में लगी हो तो vigilance क्लियरेंस नहीं देना है, ये भी साफ-साफ दिखा दिया। अब मैं आपको पैरा सेवन भी दिखाता हूँ। अब आप देखिए पैरा सेवन में लिखा हुआ है vigilance clearance will not normally be granted for a period of three years after the currency of the punishment if a minor penalty has been imposed. आगे ये भी लिखा हुआ in case of major penalty vigilance clearance will not normally be granted for five years. So minor penalty अगर तीन साल पहले मुझे कभी भी लगी है और आज मेरा अगर Promotion ड्यू है तो मुझे vigilance क्लियरेंस नहीं मिलेगा, उनका ये कहना था। जबकि मैंने उनसे साफ-साफ एक बार साफ बोला और दो तीन बार कोशिश की उनको समझाने की कि ये वाला order empanelment जिसमें लिखा हुआ है, ये empanelment Promotion का कवर ही नहीं करता। सो ये order Promotion पे लगेगा ही नहीं। Promotion पे जो order है वो भारत सरकार का 14 सितंबर 1992 का order है, 1992, जिसमें कहा गया है कि केवल तीन सिचुएशन ऐसी है जिसमें Government servant पे अगर वो तीन सिचुएशन लगती है, केवल तभी डीपीसी अगर उसको Promotion के लिए फिट पा भी देती है तब भी उसका Promotion सील्ड कवर में रखा जाएगा। उस डीपीसी की जो रिकमेंडेशन है उन्हें सील्ड कवर में रखा जाएगा। और वो तीन सिचुएशन है अगर वो Government servant सस्पेंडेड है, दूसरी सिचुएशन है अगर क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन उस Government servant पे पेंडिंग है, और तीसरी सिचुएशन है अगर उस Government servant को डिपार्टमेंटल केस में chargesheet has been issued and a disciplinary case is pending. So the three situations are if the government servant is under suspension, if there is a criminal prosecution pending against a government servant, or third one is if a disciplinary case is pending and mind you the charge sheet has been issued. यानी कि चार्जशीट अगर इशू नहीं हुआ है, आप सिर्फ कंटेम्पलेट कर रहे हैं, तब नहीं लगेगा। तो ये तीनों सिचुएशन में कहीं ये नहीं लिखा हुआ है कि अगर Government servant पे पिछले तीन साल में कभी माइनर पेनल्टी लगी थी तो वो सील्ड कवर में जाएगा। लेकिन हाँ, भारत सरकार का जो ये order है 14 दिसंबर 2007 का, इसको इसको कई लोगों ने पढ़ा और काफ़ी लोग कंफ्यूज रहे और कई लोगों ने ये इंटरप्रिटेशन लिखा, सिर्फ मेरे दोस्त ने ही नहीं, कई लोगों ने इसका इंटरप्रिटेशन ये लगाया कि Promotion में vigilance क्लियरेंस नहीं देनी है अगर पिछले तीन साल में कोई माइनर पेनल्टी लगी थी या पिछले पाँच साल में कोई मेजर पेनल्टी लगी थी, जबकि वो बिल्कुल सही नहीं है। और इतना कंफ्यूजन फैला कि भारत सरकार ने खुद ही करीब आठ नौ नहीं महीने बाद 2007 14 दिसंबर के एक क्लैरिफिकेशन निकाला, निकालना पड़ा, जिसमें उन्हें, उन्होंने ये साफ साफ कहा कि इस order में जो वर्ड empanelment है that is not covering the cases of promotion, and in case of promotion only the 14th September 1992 order will be applicable, जिसमें मैंने अभी आपको समझाया है तीन सिचुएशन में ही Government servant का Promotion जो है या जो भी रिकमेंडेशन डीपीसी की है वो सील्ड कवर में जाएगी। तो मेरा तो टाइम हो रहा है, शर्त जीता हूं तो मेरा टाइम हो रहा है सैंडविच खाने का, तो मैं जा रहा हूं, लेकिन मैं आप लोगों से उम्मीद करूंगा कि मुझे वो order ढूंढ के दें जिसमें डीओपीटी ने ये क्लैरिफाई करा है कि empanelment does not cover cases of promotion. मैं आप लोगों से ये सवाल इसलिए पेश कर रहा हूं, आपके सामने इसलिए रख रहा हूं क्योंकि वो order ढूंढने में आपको थोड़ी परेशानी आएगी। उसका सब्जेक्ट ये नहीं है जो सब्जेक्ट अभी आप देख रहे हैं। तो जब आप ढूंढने बैठेंगे इस order को तो आपको समय लगेगा और उसमें ही एक लर्निंग भी होगी। So bye bye, best of luck.